आज गुलाब नेवियजाद जी ने कॉंग्रेस पार्टी की सदस्ता से अपना स्थीफा दिया है एक लंबी चिठी लिखी है कॉंग्रेस मेंजिन के नाम पर मैं समझता हूँ जो टाइमिंग है इस चिठी का और स्थीफे का वो बहुत दुर्भागे पूर है क्योंकि पचास साल के लंबे अर्से तक कॉंग्रेस पार्टी में तमाम पदों पर रहने के बाद सांसद मंत्री मुख्य मंत्री नेतपती प्षो इतने पदों पर रहने के बाद आज जरुवत थी देश को और पार्टी को कि भाजपा के शासन के खिलाफ ठीक उन मुद्दों के खिलाफ कॉंगेस पार्टी रैली कर रही है चार तारिक वार जो यात्रापूर देश में हमारी पार्टी निकाल रही है ये समय था संगर्ष का सचाई को रखने का और भाजपा का सामना करने का ऐसी समय पर पार्टी छोड़ देना और जो तमाम बातें को चिट्टि में लिखी गई हैं उस सचाई से बहुत परे है आज जरुवत है लोगों को मिलकर काम करने की चाहे वो अनभवी हैं चाहे वो पार्टी छोड़ी है और मैं समस्तों कहीं न कहीं अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटे हैं लेकिन कॉंग्रेस पार्टी तो तमाम कारे करता एक जोट रहेंगे संगर्ष करते रहेंगे और भाजपा के कुशासन के खिलाफ हम लोग अपनी आवाज बुलंद करते रहें